टीम की बात करें तो यहाँ पे आपके लिए कोई खास ऑप्शन है नहीं, एक जॉस फिलिपे मस्ट पिक है, ओपन करेंगे, टैलेंटेड बल्लेबाज है, यहाँ पे डोमेस्टिक लीग में काफ़ी अच्छा क्रिकेट खेलते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे बात करें, शॉन मार्श स्क्वाड में नहीं है तो खेलेंगे नहीं। उसके बाद उस्मान ख्वाजा, हालांकि कंसिस्टेंट खिलाड़ी हैं, एक टाइम के टेक्निकल बल्लेबाज हैं, अच्छा खासा एक्सपीरियंस भी है, एक टाइम पे ऑस्ट्रेलिया नेशनल टीम में भी खेल चुके हैं। प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम है इनकी फॉर्म, फॉर्म नहीं है, बट आप सभी को पता है किस लेवल के ये खिलाड़ी हैं, ठीक है। तो अभी के लिए मैं इनको बैक कर रहा हूँ अपनी टीम में। स्टोइनिस खेलेंगे नहीं, लेबुस्टन ने इतना अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने भी नहीं किया, बट बॉलिंग करा सकते हैं, बॉलिंग का कंफर्मेशन नहीं है बट बॉलिंग करा सकते हैं, लेग स्पिनर है। उसके अलावा एक कंसिस्टेंट प्लेयर है ऑस्ट्रेलियन ओडीआई टीम में, आप सभी को पता है चौथे नंबर पे इनका प्लेस ऑलमोस्ट फिक्स्ड रहता है, ठीक है। तो ये एक मस्ट have pick है। उसके अलावा जोए बंस, ये थोड़े से मतलब एज अ फिनिशर के रूप में खेलते हैं तो ज़्यादा कभी मौका मिलता है कभी नहीं मिलता है, लेकिन जब भी मौका मिलता है दस में से पाँच बार ये आपको अच्छी पारी खेलते हुए दिखेंगे। उसके बाद हम बात करें यहाँ पे टर्नर, टर्नर देखो अच्छे खिलाड़ी हैं, इनका जो परफॉर्मेंस रहा अभी रिसेंट के कुछ मैचेस में अच्छा किया है, लेकिन इनका बैटिंग ऑर्डर को लेके थोड़ा सा मतलब वो रहता है कि किस नंबर पे खेलेंगे, पोजीशन इनका फिक्स नहीं रहता है। लेकिन जब इनको अच्छ-, अच्छी गेंद बल्लेबाजी इन्होंने की है तब तब इनका जो टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज है वो फ्लॉप हुए हैं, लेकिन इनके टॉप ऑर्डर में अच्छे खासे बल्लेबाज हैं, इसलिए मैं ज़्यादा इनको ले नहीं रहा हूँ। लेकिन अगर आपको फिर से लगता है कि इनका टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा, लाइक इनके टॉप ऑर्डर में अच्छे खासे बल्लेबाज हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो अभी तो कैमरन बेनक्रॉफ्ट भी आ गए हैं, उसके बाद यहाँ से जॉस फिलिपे हैं, एंड उसके अलावा नीचे आप यहाँ पे देखेंगे कैमरन ग्रीन है, डी शॉट है, तो ये सारे रिलायबल बल्लेबाज हैं, तो मुझे नहीं लगता कि उतना ज़्यादा मौका मिलेगा। हाँ लेकिन देखो ऑफ स्पिनर है, सामने तीन लेफ्ट हैंडर है, बॉलिंग डाल सकते हैं। लेकिन मैंने आपको जैसा बताया इससे पहले भी इन्होंने जो कुछ मैचेस खेले उसमें भी इनके पास ल-, सामने लेफ्ट हैंडर्स थे, बट फिर भी इन्होंने बॉलिंग नहीं डाली। बट प्लेयर की बात करें तो हिटर हैं, अटैकिंग बल्लेबाजी भी करते हैं और कंसिस्टेंट भी रहते हैं। आप लेना चाहें बिल्कुल ले सकते हैं। आ, मेरी टीम में फिट नहीं बैठ पाए। Sam Hazlewood, he is also attacking player and consistent player. One day के, अ, उसमें अगर देखेंगे सीम हेजल्ट बहुत बढ़िया खिलाड़ी है, बट प्रॉब्लम क्या है कि देखो ये दोनों स्मॉल लीग के लिए अच्छे हैं, बट हम सबको नहीं ले पाएंगे। मैंने कैमरन बेनक्रॉफ्ट को लिया, बेनक्रॉफ्ट की जगह पे टर्नर या हेजल्ट को ले सकते हैं। मैंने बेनक्रॉफ्ट को इसलिए लिया है, वापसी कर रहे हैं, थोड़ा सा डिफरेंशियल भी हो सकता है। ये भी कंसिस्टेंट खिलाड़ी है, मार्च वनडे कप में काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दे चुके हैं, थर्टी नाइन का एवरेज है इनका और एक्सपीरियंस की कोई कमी नहीं है। टी ट्वेंटी ब्लास्ट भी खेल चुके हैं, तो अदर कंट्रीज़ में भी खेलने का इनको अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। यहाँ पे हम बात करें तो मैंने इनके ऊपर रिस्क लिया, आप सेफ जाना चाहते हैं तो टर्नर को ले सकते हैं, अदरवाइज आप देखो हेजल्ट और टर्नर दो अच्छे स्मॉल लीग के और अच्छे ऑप्शन है, बाकी कोई खास ऑप्शन है नहीं। अब मैंने टर्नर और हेजल्ट को क्यों नहीं लिया है, मेरे को ऑलराउंडर में जो है चार के चार प्लेयर लेने हैं, ठीक है, इसलिए मिचेल मार्श खेलेंगे नहीं, नेसर अगर खेलेंगे तो ये भी एक अच्छे पिक है, बॉलिंग ऑलराउंडर है बट बल्लेबाजी भी टेक्निकली करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि यार यहाँ पे छः अगर ये खेल गए तो प्रॉब्लम बढ़ जाएगी हमारी, क्योंकि देखो हम चार ऑलराउंडर जो ले चुके हैं वो ऑलरेडी लेने लायक है, तो हम और इनको नहीं ले सकते। इवन एरोन हार्डी एक टैलेंटेड प्लेयर हैं बट यंगस्टर है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि हम सबको तो ले नहीं पाएंगे। चार ऑलराउंडर लिए हैं मैंने, देखो रेनसो का बॉलिंग का कंफर्म नहीं, लेकिन बल्लेबाजी से अच्छी फॉर्म में है, एक मैच में फिफ्टी, एक मैच में सेवेंटी प्लस स्कोरिंग कर चुके हैं। विल्डरमुथ बॉलिंग ऑलराउंडर है और विकेट टेकिंग बॉलिंग ऑलराउंडर है, एक बल्लेबाजी की बात करें तो हिटर है अच्छे खासे, प्लस अगर आपको एक मैच याद होगा तो इन्होंने जो टेस्ट मैच हो रहा था यहाँ पे इंडिया ए और ऑस्ट्रेलिया ए के बीच में, I think अगर मैं सही हूँ तो, तो वहाँ पे इन्होंने शतक भी मार चुके हैं, ठीक है। तो वो एक मतलब इनको रिलायबल बनाता है कि देखो बॉलिंग से विकेट तो निकालती नहीं, डेथ में भी आते हैं। उसके बाद डी शॉट अगर ओपन करेंगे तो इसलिए मैं इनको ले रहा हूँ, प्लस अगर ये ओपन करेंगे और अगर ये लोअर मिडल ऑर्डर में मेंशन में जैसे पहले खेल रहे थे तो शायद मैं इनके जगह पे फिर माइकल नेसर खेलेंगे तो उनको लेके जाऊंगा, या फिर मैं टर्नर को लेके जाऊंगा। देखो टर्नर से नीचे अगर ये मेंशन होंगे तो, लेकिन ये गेंदबाजी भी कर लेंगे, ये कंफर्म है, ठीक है, एक आध ओवर जरूर करेंगे, तो इसलिए इनको लेने का फ़ायदा अगर ये फिर से ओपन करते हैं, अगर ये ओपन करेंगे तो, बट अगर टर्नर से नीचे अवेलेबल होंगे तो शायद मैं इनको छोड़ दूँ, बट अभी के लिए लेके चल रहा हूँ। एस्टन अगर खेलेंगे नहीं, बेजली ट्राई करना चाहिए, यंगस्टर हैं, डिसेंट परफॉर्मर है, आप ट्राई करना चाहे कर सकते हैं, बट अच्छे ऑप्शन अभी अवेलेबल है तो मैं इतना ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। कैमरन ग्रीन अभी तक उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है, बट मिचेल मार्श के जाने के बाद अपनी टीम की जिम्मेदारी यही उठाएंगे, क्योंकि मिचेल मार्श जैसे ही ये भी एक ऑलराउंडर है, ठीक है। तो उस तरीके से अगर आप देखेंगे तो पाँच से छः ओवर गेंदबाजी है, टू डाउन तक बल्लेबाजी है, और कंसिस्टेंट तो नहीं कहूँगा, लेकिन फिर भी जिस तरीके की इनका इनका रिकॉर्ड है, लास्ट सीजन जिस तरीके से इन्होंने अपना इम्पैक्ट डाल, डाला था, आप इनको भूल नहीं सकते और इनको छोड़ने का रिस्क नहीं ले सकते हैं। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं यहाँ से। आ, बाकी मैंने आपको यहाँ पे जो भी अपडेट होगा मैं टेलीग्राम पे दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलिएगा। अब देखो हम बात करें कि कौन अच्छे हो सकते हैं यहाँ पे आपको स्मॉल लीग के लिए बॉलिंग में से। देखो एंड्रू टाई और बेहरेनडॉर्फ, ये दोनों मस्ट है पिक। इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने का भी एक्सपीरियंस है, हालांकि बेहरेनडॉर्फ को उतना नहीं है, बट बेहरेनडॉर्फ एक विकेट टेकिंग बॉलर है, ठीक है, खास करके वनडे क्रिकेट में। उसके अलावा यहाँ पे हम एंड्रू टाई की बात करें, एक्सपीरियंस इंटरनेशनल क्रिकेट का, प्लस अच्छे खासे रन भी बना सकते हैं और एक विकेट टेकिंग बॉलर है, अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। गुरिंदर संधू अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग नहीं करती है तो आप इनके जगह पर थोड़ा सा रिस्क अगर आप लेना चाहते हैं तो आप लोग कोहने में इनको ले सकते हैं। बट कोहनेमैन क्या है कि ये भी कभी कभार डेथ में आते हैं, लेकिन अभी तक इनका फॉर्म ठीक नहीं रहा है। सी सुनील ने लास्ट मैच में जरूर अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया था, हमने इनको लिया भी था लास्ट मैच हमने कवर किया था जब इन्होंने पाँच विकेट लिए, चार विकेट लिए थे I think, तब हमने इनको लिया भी था। लेकिन तब एक चीज़ मैं बता दूँ, तब इनकी टीम में आ, कुछ अच्छे ऑप्शन अवेलेबल नहीं थे। लेकिन सूली एक देखो, सूली के बारे में एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, ये एक ऑलराउंडर हैं, ठीक है, ये रन भी बना लेते हैं, भले इनको बॉलिंग सेक्शन में दिया हुआ है, क्योंकि जिस टाइम पे ये रन बना रहे थे वो इससे भी लो लेवल का जो है टूर्नामेंट था, ठीक है, इसलिए। बट यहाँ पे मार्च वनडे कप में ये आए हैं एज अ बॉलर, लेकिन ये एज ए ऑलराउंडर आप इनको ले सकते हैं अपनी टीम में। बट अभी एक्सपीरियंस की कमी, जिसकी वजह से मैं संधू को ले रहा हूँ। संधू का रिकॉर्ड बेहतरीन एंड एक विकेट टेकिंग बॉलर है, ठीक है, इसलिए मैं संधू के साथ जा रहा हूँ। ये तीन अच्छे ऑप्शन है यहाँ पे। देखो रिचर्डसन, गैनन ये सब खेलेंगे नहीं, पेरिस वगैरह खेलेंगे नहीं, ये लोग स्क्वाड में नहीं है, तो ठीक है, इतना ज़्यादा लेने की जरूरत है नहीं।
मैथ्यू केली स्क्वाड में है, गुथरी स्क्वाड में, लेकिन मैथ्यू केली टैलेंटेड है, गुथरी का मैं कुछ कह नहीं सकता, असल में ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। सूली के एक्सपीरियंस के बेस में मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता, लेकिन कुहने मैंने अच्छे प्लेयर हैं, विकेट टेकिंग बॉलर है, बट प्रॉब्लम फॉर्म इनका नहीं चल रहा है, ठीक है। इस तरीके से मैंने जो आपको प्लेयर बताया कुछ ही कि मैथ्यू केली को आप ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं। तो अभी के लिए जो मेरी टीम बन रही है कुछ इस प्रकार से बनी है, जहाँ पे कप्तानी मैंने दी है लेविस सुने को, वाइस कप्तानी दी है मैंने जॉस फिलिपे को। इसके अलावा आपको मैं अगर एक चीज़ बताऊँ तो आप कप्तानी वाइस कप्तानी दे सकते हैं डी शॉट को अगर ये ओपन करे तो, ठीक है, या फिर कैमरन ग्रीन अगर ये टू डाउन मेंशन हो तो ध्यान रखिएगा, ये दोनों भी अच्छे ऑप्शन है। इसके अलावा ग्रैंड लीग में उस्मान ख्वाजा, बैंक्रॉफ्ट, रेनेसो, विल्डरमूथ, इन सबको आप ट्राई कर सकते हैं, ये लोग अच्छे ऑप्शन है ग्रैंड लीग में कप्तानी वाइस कप्तानी की। अगर आप देखेंगे तो डिसेंट विकेट है, आपको लगता नहीं एंड्रू टाई ने जिस तरीके से परफॉर्मेंस किया है काफ़ी लोग इनको भी कप्तानी बनाएंगे। तो मैं आपको स्मॉल लीग में तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ ग्रैंड लीग में या मिनी जीएल में आप इनको कप्तान वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हैं, खासकर जब इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तब। तो दोस्तों ये फाइनल नहीं है, आप कप्तानी वाइस कप्तानी रिवर्स भी कर सकते हैं। फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलेगा आफ्टर टॉस, क्योंकि क्वींसलैंड क्वींसलैंड की टीम का अभी स्क्वाड अनाउंस नहीं हुआ है। तो आफ्टर टॉस जैसे भी कुछ पता चलता है मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा, या इस वीडियो के बाद जो भी पता चलता है टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। प्लीज़ टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो वॉच करने करने के लिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.